तो कैसे हैं दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बिल्कुल स्वस्थ और मस्त होंगे। देख सकते हैं कि हम लोग मुख्य द्वार के पास आ गए हैं, अपनी बाइक लगा के हम लोग प्रसाद ले चुके हैं और इस द्वार से हम लोग चलेंगे Muktinath भगवान जी के दर्शन के लिए। लगभग आधा किलोमीटर ऊपर है भाई, वहाँ हम लोग चलेंगे पैदल। एग्जैक्ट ये सीढ़ी हमको याद नहीं है कितना सीढ़ी ऊपर है, लेकिन हाँ अच्छी खासी ऊंचाई है। ऊंचाई बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जब आप यहाँ चढ़ेंगे तो काफ़ी ना वो ना सांस चढ़ने लगता है, क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन की कमी है, चढ़ाई तो ये नहीं कि ज़्यादा उम्र वाले लोग, कम उम्र वाले लोगों को भी परेशानी होने लगती है, लेकिन आप चढ़ पाएंगे। कभी भी इस सीढ़ी पे आप ना जल्दी जल्दी चढ़ने ना चढ़ें, मतलब एकदम आराम आराम से चढ़ें। उससे क्या होगा कि आपका वो सांस नहीं फूलेगा और आप आराम से जो है सो भगवान Muktinath जी का जो मंदिर है वहाँ तक आप पहुँच पाएंगे। तो आगे अब देखिए क्या दिखने वाला है और कैसा है भगवान Muktinath जी का भव्य मंदिर और उनका प्रतिमा। तो अब चलते हैं आगे। मेरा आप लोगों से फिर से एक बार विनम्र निवेदन है, अगर ये एपिसोड अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। भगवान Muktinath आप लोगों का कल्याण करें।
भाई थक गए हैं तो आधे दूरी तय करके थोड़ा सा बैठ गए हैं। कुछ लोग देखिए उधर घोड़े से भी ऊपर जा रहे हैं, लेकिन हम लोग तो भाई पैदल ही जाएंगे, फिर चलते हैं। ऑक्सीजन लेवल काफ़ी कम है, तो भाई लोग धीरे धीरे चलना चाहिए इस पर। धीरे धीरे चलेंगे तो ऑक्सीजन की कमी नहीं होगी। जैसे ही थोड़ा सा आप ताकत लगाएंगे तो ऑक्सीजन लेवल कम जाएगा। क्या आने में दिक्कत नहीं है ना?
नहीं।
आने में दिक्कत नहीं है, बस चढ़ने में दिक्कत है। तो भैया आ गए हैं मंदिर के मुख्य द्वार पे और सभी लोग देख रहे हैं थक के बैठ गए हैं।
तो अब हम लोग आ गए हैं मुख्य द्वार पे। थोड़ा सा अंदर में और सीढ़ी चढ़ना है। ये देखिए इनको चक्कर आ गया। हम लोग मंदिर प्रांगण में, और ये मुख्य द्वार है और इधर लॉकर है। तो हम लोग अपना कपड़ा खोल के लॉकर में डालेंगे और फिर जाके स्नान करेंगे। तो ये देखिए भगवान Muktinath जी का ये मंदिर है और ये 108 जलधारा है। ऐसा मान्यता है कि इसमें नहाने से सारे आदमी के जो पाप है वो कट जाते हैं। तो अभी पहले आप लोगों को दिखला दें, उसके बाद हम भी नहाएंगे और हमारे साथ राम जी हैं, वो भी नहाएंगे। तो ये 108 जलधारा, और ये देखिए जो फॉरेन के लोग हैं वो लोग भी नहा रहे हैं। ये देखिए मंदिर है इधर। या जिन लोगों को दिक्कत होता है चलने में वो लोग ऐसे 4000 रुपये इंडियन देते हैं और ऐसे आते हैं। या आप देख सकते हैं कि ऐसे लोग सो के आते हैं 4000 रुपये में। इन लोगों को यहाँ मंदिर के सामने तक लाया जाता है। और देख सकते हैं एक आंटी अभी जा रही हैं, ये देख सकते हैं ये आंटी जा रही हैं। ये देख सकते हैं जिन लोगों को दिक्कत होता है वो लोग ऐसे भी जाते हैं स्ट्रेचर से नीचे। तो इसका चार्ज जो है वो एक आदमी का 4000 रुपये ये लोग इंडियन लेते हैं, 2000 ले जाने का, 2000 लाने का। तो ये भी है, ऐसा भी होता है यहाँ। हाँ। तो भाई मैं भी स्नान कर लिए हैं, तो अब जाते हैं, दो कुंड है उसमें भी स्नान करके आते हैं। भाई जब अंदर अंदर जाएंगे तो ऊपर का सांस ऊपर, नीचे का नीचे रह जाता है। लेकिन क्या है कि डुबकी तो लगाना ही है, क्योंकि हिंदू धर्म के मान्यता से जो लोग यहाँ आके स्नान नहीं करेंगे उनका दर्शन सार्थक नहीं होता है। तो भैया स्नान तो करना ही, राम जी आप सुन लीजिए, स्नान करना है भैया। क्या बाबा स्नान करना है ना?
हमसे नहीं होगा।
देखिए नहीं कर रहे हैं। अब भाई लोग, अब एक डुबकी इसमें लगाना है और अपना स्नान पूरा हो जाएगा और फिर उसके बाद करेंगे दर्शन। तो इसमें से निकालते हैं सिक्का, डुबकी लगा के। नीचे एक संत जी बताया कि वह डुबकी लगा।
है। आप भगवान Muktinath के दर्शन को यहाँ आएंगे तो सबसे पहले इसमें स्नान करके आपको शुद्ध होना होता है। और उसके बाद दो और कुंड है, एक ब्रह्मा कुंड और एक विष्णु कुंड। उन दोनों कुंड में जो कि आप देख रहे हैं ये सामने दो कुंड, ये दोनों कुंड में स्नान करने के बाद आपका स्नान पूर्ण होता है। उसके बाद अब भगवान नारायण का जो यहाँ शालिग्राम के रूप में जो अवस्थित है भगवान नारायण Muktinath में, जो कि आप मंदिर देख रहे हैं सामने, इस मंदिर में जाके आप दर्शन करेंगे और आपका सारा को मनोकामना पूर्ण होगा। यहाँ के पुजारी जी ने बताया है कि ये देवी देवताओं का घर है, सभी देवी देवता अपने अपने कार्य क्षेत्र में यहीं से जाते हैं, पुनः यही वापस आते हैं। तो दोस्तों हो गया भगवान Muktinath जी का दर्शन। तो चलते हैं यहाँ से सीधे नीचे, क्योंकि यहाँ माइनस में टेम्परेचर है, काफ़ी ठंड लग रहा है भाई, तो नीचे चलते हैं। और इसके बाद अब यहाँ से हम लोग वापस जाएंगे तातोपानी की तरफ, फिर नीचे जाएंगे। तो जो जगह हम नहीं कवर कर पाए हैं वो इस एपिसोड में, इसके बाद वाले एपिसोड में आप देख पाएंगे। दोस्तों अगर ये एपिसोड अच्छा लगा हो आप लोगों को तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और कुछ सुझाव हो तो कमेंट भी कीजिएगा। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए।